दोस्तों, इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के पहले टी मैच में हमें Rohit Sharma और shubhman gill के बीच में लड़ाई देखने को मिली, जहां पर पहले ही ओवर की दूसरी गेंद पर जैसे ही Rohit Sharma एक लंबा शॉट लगाने की कोशिश करते हैं, वो बॉल सीधा फील्डर के हाथ में पहुंच जाती है। लेकिन तब तक Rohit Sharma अपने क्रीज से बाहर निकलकर नॉन स्ट्राइकर एंड पर उन्होंने भागना शुरू कर दिया था। लेकिन दूसरी तरफ shubhman gill ने पहले ही उन्हें मना बोल दिया, लेकिन Rohit Sharma आधे तक आ चुके थे और उस समय पर भी shubhman gill नहीं दौड़े और इसी वजह से यहाँ पर Rohit Sharma जो है रन आउट हो जाते हैं। shubhman gill अपनी जगह से हिल भी नहीं पाते, लेकिन Rohit Sharma तब तक दूसरी तरफ पहुंच चुके थे। इसी बात को लेकर Rohit Sharma काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि एक अच्छा मौका था, shubhman gill अगर उसी समय पर दौड़ जाते तो शायद तक ये रन आउट होने से बच सकता था। लेकिन Rohit Sharma इसके बाद में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हैं और shubhman gill को कुछ इशारा करके कुछ गुस्से में बता रहे होते हैं कि दौड़ना तो चाहिए था या फिर कुछ ना कुछ तो करना चाहिए था, जिसे देखकर shubhman gill भी काफ़ी ज़्यादा निराश नजर आते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके बावजूद भी भारत ने जो पहला टी ट्वेंटी का मुकाबला है वो छः विकेटों से जीत लिया है। उसके बावजूद भी shubhman gill ने एक शानदार पारी खेली, जहां पर उन्होंने तेईस रन लगाए। तिलक वर्मा की तरफ से छब्बीस रन देखने को मिले। वहीं शिवम दुबे ने नॉट आउट रहते हुए साठ रन बना दिए थे और जितेश शर्मा की तरफ से आज के मैच में इकतीस रनों की शानदार पारी देखने को मिली। आपको बता दूं, आज के मैच में बॉलिंग भी भारत की तरफ से काफ़ी ज़्यादा शानदार रही, जहां पर हमें मुकेश कुमार की तरफ से दो विकेट्स देखने को मिली, अक्षर पटेल ने दो विकेट लिए और शिवम दुबे ने भी यहां पर एक विकेट लेकर अफगानिस्तान को पहले ही टी ट्वेंटी मुकाबले में काफ़ी बुरी तरीके से हरा दिया है।